नमस्कार दोस्तों, वेल जंग छिड़ चुकी है between two of the most respected gadget reviewers on YouTube India से। Well, I'll not take the names, I'll address them as दीदी और भैया। Is that okay? क्या दीदी को गुस्सा आ गया? क्या भैया दुखी हो गए? क्या दीदी सच बोल रही है या भैया बिक गए हैं? वेल, इन सवालों में मुझे नहीं पड़ना क्योंकि वो अपनी जगह पे ठीक हो सकते हैं, लेकिन मैं अपनी जगह पे, मैं अपनी टीवी का यूजर बायर एक्सपीरियंस मैं आपको बताऊंगा। लड़ाई सिर्फ यूट्यूबर्स के बीच में नहीं है, ये लड़ाई अब बायर्स के बीच में भी, भैया क्या खरीदे क्या ना खरीदे। पहले तो मैं आपको बताऊंगा ब्लूमिंग टेस्ट और क्या ये जरूरी है हर घर के लिए, हम जैसे नॉर्मल टीवी व्यूअर्स के लिए। एचडीआर टेस्ट भी करूंगा मैं, आपके क्वेश्चंस के आंसर भी मैं प्रैक्टिकली देने की यहाँ पे कोशिश करूंगा। और आखिर में मैं बताऊंगा कि क्यों मैंने हाईसेंस का you six जी के बदले ये टीवी खरीदा है। तो आपके सारे क्वेश्चंस के आंसर मैं देने की कोशिश करूंगा और अगर कुछ सवाल छूट जाते तो डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स पे लिखिएगा, I will try to answer them. Guys, आपके लिए मैं ये वीडियो कर रहा हूं मेडली विद ग्रेस में। This is a vlogging channel, but for your request I am going to review this TV, Toshiba का 550 55 इंच QLED TV, सिर्फ आपकी डिमांड पे। Okay Google, turn on the TV.
Okay, turning on the living room TV.
See how cool is that? Look at that. और सबसे पहले मैं तो आपसे ये पूछूं कि देखिए भैया, आपको खर्च करने हैं पचास हजार, आपको चाहिए फुल ब्राइटनेस वाली TV, full picture clarity, full sharpness, full HDR content, Dolby Vision, Dolby Atmos, Dolby Audio, सारे फलाने ढिमकाने फीचर्स, और उसमें आपको चाहिए जीरो ब्लूमिंग, ब्लैक्स खतरनाक। देखिए, ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखिए इस टीवी से और इस रेंज में किसी भी टीवी से, क्योंकि देखिए ऐसा है, ये फुल एरे टीवी जो होते हैं इनके पीछे बने होते हैं वो डिमिंग जोन। अगर कंपनीज इतना खर्चा कर देती कि हर पैनल के पीछे छोटे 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 एलईडी लाइट लगा दे, थाउजेंड ऑफ देम, और जो कह रहे हैं ना अट्ठाईस बत्तीस जो डिमिंग जोन होते हैं उसके बदले सैकड़ों डिमिंग जोन बना दे, भाई साहब टीवी अफोर्ड नहीं कर पाएंगे हम। ठीक है, तो सबसे पहला एक्सपेक्टेशन आपका ये रहना चाहिए कि भैया आप QLED ले रहे हो, फुल एरे यूनिट, फुल एरे भी, फुल एरे यूनिट भी ले रहे हो, तो उनके डिमिंग जोन होंगे, तो थोड़ा बहुत ब्लूमिंग तो होगा।
बट आप किस कंडीशन में टीवी देखते हो ये भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है, क्योंकि मैं अपनी आंखों को बचाना चाहता हूँ तो मैं कभी भी एकदम अंधेरे में टीवी देखना पसंद नहीं करूँगा और मैं एकदम उजाले में भी करना नहीं करूँगा। इसलिए मैं एक हल्की सी रोशनी टीवी रूम में हमेशा चाहता हूँ, सो दैट मेरा जो व्यूइंग एक्सपीरियंस हो प्लेजेंट हो, ना कि आई स्ट्रेनिंग हो या फिर ज़्यादा आई पे लगने वाली ना हो। इस वजह से टीवी के टीवी रूम के लाइट कंडीशन भी बहुत मैटर करता है। So for me blooming will always be there unless you have an OLED TV. अगर आप QLED TV ले रहे हो जहाँ पे डिमिंग जोन आपके है होते इतने बड़े बड़े, ब्लूमिंग रहेगा भैया, ब्लूमिंग रहेगा। जीरो ब्लूमिंग कहाँ मिलेगा इतने पैसे में, इतने में इतना ही। मैं करने जा रहा हूँ इसका ब्लूमिंग टेस्ट, ठीक है। हल्की सी रोशनी आ रही है यहाँ से, इतना ज़्यादा रूम उजाला भी नहीं है, लेकिन ध्यान देना दोस्तों, जब आप ये ब्लूमिंग टेस्ट की बात करते हो ना, ये ब्लूमिंग टेस्ट आप देख रहे हो इस कैमरे के लेंस के नज़रिए से, जहाँ पे एपर्चर वैल्यू, आपके आईएसओ, बहुत सारी चीज़ें हैं, एक्सपोजर लेवल, जो इस पूरे व्यूइंग एक्सपीरियंस को कंप्यूटराइजली डिफाइन करते हैं, ना कि नेचुरल आंखों से। तो to believe to believe what you can see through the eyes through camera lenses is all together different experience. So हमेशा मैं तो आपको कहूंगा कि अगर आपको इतना ज़्यादा ब्लूमिंग टेस्ट ब्लूमिंग टेस्ट के बारे में आपको मतलब थोड़ा बहुत आपको टेस्ट करना है कि ज़्यादा या कम ब्लूमिंग हो, तो आप डेफिनेटली किसी शोरूम में जाइए, वहाँ पे खुद चेक कीजिए, ना कि ऐसे टीवी यूट्यूब चैनल में देखे। फिर भी मैं आपको ब्लूमिंग टेस्ट करके अब दिखाऊंगा। ओके, चलो, पिक्चर क्वालिटी आप देख रहे हो वो ज़्यादा ही ब्राइट लग रही है कैमरे के थ्रू, लेकिन मेरी आंखों को एकदम परफेक्ट लग रहा है। ठीक है, लेट्स गो ब्लूमिंग टेस्ट करते हैं। देखिए, आओ यार टीवी दिखाओ, लो जी ब्लूमिंग टेस्ट। चलिए अब आते हैं हम क्वेश्चंस और आंसर पे। ओके, ये ब्लूमिंग टेस्ट होता रहेगा और मैं आपको कुछ क्वेश्चन थे, कुछ उसके जवाब थे, मैं आपको दूंगा। पहला सवाल, भैया पन्नी उतार दे। यस, मैंने <laughs> पन्नी उतार दी है। वेरिएबल रिफ्रेश रेट है इसमें 48 टू 60 एफ पी एस, इससे कुछ दिक्कत तो नहीं होगी करके। देखिए 48 टू 60 वाला इसलिए दिया गया, अगर आप इस टीवी को अपने पीसी या फिर आपकी गेमिंग कंसोल से जोड़ते हो और मान के चलिए कि आपकी प्रोसेसिंग जो हो रही है पिक्चर की प्रोसेसिंग की, अगर उसमें कहीं फ्रेम्स ड्रॉप होना स्टार्ट करते हैं तो अगर आपके टीवी में वी आर आर मतलब वेरिएबल रिफ्रेश रेट है, तो अगर आपका 60 एफ पी एस का गेम अगर नीचे 50 पे भी गिर जाता है, चाल अड़तालीस तक गिर जाता है, तो वो अपने आप ही उस मोशन को सेट कर देता है, ताकि उससे क्या होता है कि आपका जो व्यूइंग एक्सपीरियंस है वो जिटरी ना हो, इस वजह से वो वेरिएबल रिफ्रेश रेट दिया जाता है। और डेफिनेटली सवाल ये भी था कि क्या मैं 120 ट्वेंटी एफ वाले वन ट्वेंटी हर्ट्ज स्क्रीन पे चले जाऊँ? I will definitely recommend कि भैया किसी भी दिन आप 120 हर्ट्ज पे चले जाइए, आपका व्यूइंग एक्सपीरियंस और भी स्मूथ और भी बटरी रहेगा। ओके, नेक्स्ट सवाल, hi again, what are your views on the latest video by Didi title must watch before buying TV? देखिए मेरा यही है, I am not going to blame और I am not going to say anything कि कौन सही कौन झूठ बोल रहा है, बट मैं ये डेफिनेटली कहूँगा कि मैं ये नहीं कहता कि दोनों आर अप्रूव्ड रिव्यूअर्स है, वो भी एक आम इंसान है और जो definitely technical bend of mind के साथ आए हैं और अपने यूट्यूब चैनल पे बैठ के चीज़ों को रिव्यू कर रहे हैं with experience. I do not know whether they are like certified reviewers, but certified तो होते ही नहीं क्योंकि एक आम इंसान को एक आम इंसान का रिव्यू चाहिए होता है जो मैं आपको दे रहा हूँ। So I have nothing against both of them. उनने उनका अपना तरीका, नज़रिया, अप्रोच, कंडीशन होंगे उस टीवी को टेस्ट करने के लिए। भैया मैं तो अपने टीवी को अपने रूम में आपको ऐसे दिखाकर टेस्ट कर रहा हूँ without any special arrangement. It's not a beautiful screen, have a lot of white white color. Well, I must tell you, I mean, uh, definition of beautiful screen depend करता है। अगर कोई आज के दिन में सी आर टी मॉनिटर पे देख रहा है और अचानक से एल ई डी पे चला, एल सी डी पे चला जाता है तो उसकी अलग सोच, फिर एल सी डी वाला एल ई डी देखता है तो उसकी अलग सोच, एल ई डी वाला QLED देखता है तो उसकी अलग सोच, QLED वाला OLED देखता है तो उसकी अलग सोच। तो उसकी सोच, इसकी सोच किसी पे कुछ कहा नहीं जा सकता। मेरा मानना यह है कि it has a beautiful screen, इसका फिट एंड फिनिश बहुत बढ़िया है और इसका जो मैं देखता हूँ मेरे पिछले टीवी से, जो कि एक स्मार्ट टीवी था 55 इंच का, उससे तो 10 गुना बेहतर है। अब ये पूछेंगे कि क्या ये मार्केट में सबसे बढ़िया है? I have no true answer because मैंने इतने सारे टीवी को रिव्यू नहीं किए, मेरे दिमाग में जो आया मैंने वही खरीदा। साइड एंगल से देखने में सही है या कुछ प्रॉब्लम करता है? देखें साइड एंगल से, चलो let's do that. Side angle, okay okay, देखो साइड एंगल भी उतना ही शार्प, उतना ही क्लियर। देखिए एकदम 180 पे पहुंचा। देखिए साइड एंगल भी उतना ही क्लियर, उतना ही शार्प जितना कि आगे से देखने में, इधर से देखने में सेम, कोई इश्यू नहीं है। इसका व्यूइंग एंगल बहुत ही ज़बरदस्त है। बैटमैन मूवी लगाते हुए और देखते हैं कि क्या इसमें ब्लूमिंग दिख सकता है हमें। किस डार्क, अच्छा ये तो नॉर्मल सेटिंग पे रहा, ठीक है। टीवी देखिए इसमें कोई चेंजेस नहीं किए मैंने, ठीक है। ये रहा आपका बैटमैन मूवी जो कि रेकमेंड किया गया था। देखिए मुझे तो सही लग रहा है जी, ऐसा कुछ लग तो नहीं रहा भैया, ऊपर से कोई आ रहा है जी भैया। देखो लो जी ब्राइटनेस कि 80 पे बोला था ना आपने, 80 में लीजिए 80 पे कर दिया, ठीक है। मुझे ऊपर के अगर ऐसा कुछ होता ब्लूमिंग का तो शायद वो जो ऊपर की पट्टियाँ नीचे की पट्टियाँ होती है ना वो थोड़ी सी फेड आउट हो जाती, लेकिन ऐसा नहीं है, बहुत ही आ, ऐसा नहीं है, नॉर्मली दिख रहा है। देखो मुझे 80 परसेंट ब्राइटनेस तो करता हूँ 100 परसेंट ब्राइटनेस में जी। लेट्स गो जी, 100 परसेंट ब्राइटनेस कहाँ गया जी, वेरी गुड, 100 परसेंट ब्राइटनेस, ठीक है, ये रहा 100 परसेंट ब्राइटनेस, ओके, ये रहा 100 परसेंट ब्राइटनेस। ऊपर की पट्टी नीचे की पट्टी सबटाइटल ठीक ठाक तो है, ब्लैक में ब्लैक वाइट में वाइट, और ये पिक्चर बहुत ही ज़्यादा ब्राइट जो कि 50 था इसका, जो बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू, ठीक है जी। ये रहा, अब क्या बताएं जी, जैसे मैं कह रहा हूँ ना कि ये जो चीज़ आप देखते हो ये लेंस के थ्रू देखते हो, जिसमें आप सिर्फ कैमरे की जो सेटिंग्स होती है उसके थ्रू आपको दिखता है ये सारे विजुअल्स। ओके, सवाल है कि आपने इस टीवी को कितने में ख़रीदा? वेल, मैंने इसका फुल प्राइस जो फिफ्टी टू नाइन नाइन्टी में लिया है मैंने। मेरे पास ना कोई ऑफ़र था, ना मेरे पास कोई स्पेशल कार्ड था, मैं ईएमआई रखना नहीं चाहता था, तो इस टीवी को मैंने ऐसे ही ले लिया नकद राशि देकर। सवाल ये भी है कि इसका मोशन कंट्रोल कितना बढ़िया है। देखो, अगर आप मुझे पूछोगे, मेरे पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया कि मैं इस टीवी को स्पोर्ट्स कंटेंट व्यूइंग में मैं ऑलमोस्ट 3.5 दूंगा। जब चीज़ों को बताता हूँ तो मैं बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल होके बताता हूँ, क्योंकि मुझे ना इस टीवी से कोई कमीशन मिलनी है, ना किसी यूट्यूबर से, ना किसी कंपनी से मुझे कोई डीलरशिप मिलनी है एज ऑन टुडे। इसका मोशन कंट्रोल कितना है, ठीक है, मतलब ठीक है, ऐसा कोई ख़तरनाक कोई मतलब ऐसे बोल रहा हूँ कि कोई अर्थ शैटरिंग या फिर ग्राउंड ब्रेकिंग कोई ऐसा मोशन कंट्रोल नहीं है, जो एक नॉर्मल टीवी से एक्सपेक्टेड होता है वही है मुझे दिखा है, ऐसा कुछ ख़तरनाक तो लगा नहीं है मुझे। ओके, थोड़ा सा डॉल्बी विजन एचडीआर कंटेंट भी हम इस टीवी में चेक करते हैं। देखिए भैया, ये है डॉल्बी विजन का एक चल रहा है क्लिप जी, ये रहा आपका HDR content, very nice.
सो, बात आती है कि यहाँ पे कि भैया मैंने इस टीवी को तीन चार हज़ार एक्स्ट्रा दे के, या एटलीस्ट तीन हज़ार एक्स्ट्रा दे के मैंने ये टीवी क्यों लिया, हाईसेंस का यू सिक्स जी क्यों नहीं लिया? तो मैं आपको रीजंस बताता हूँ क्यों। सबसे पहला रीज़न ये है कि भैया I always go for the latest launch. That TV from Hisense U6G is from 2021 और ये इस साल का जुलाई, आई थिंक जुलाई के आसपास का रिलीज है। दैट्स पॉइंट नंबर वन। दूसरा रीज़न ये था कि इस टीवी का वॉल्यूम और यू सिक्स जी के टीवी वॉल्यूम में बहुत फ़र्क है। आई थिंक वो है अबाउट 24 वाट्स का और ये है 49, डबल द वॉल्यूम। उसमें आते दो स्पीकर्स, इसमें तीन स्पीकर्स इंक्लूडिंग वन सबवूफर, दो स्पीकर्स और एक one subwoofer. So that's the reason why मेरे लिए ऑडियो बहुत मायने रखता है कि भैया मुझे सुनने में दिक्कत ना हो। स्मार्ट टीवी के वजह से वॉल्यूम ज़्यादा नहीं होते, तो ऐसा टीवी नहीं चाहिए मुझे कि उसका वॉल्यूम कम हो और मैं वॉल्यूम बढ़ाता रहूँ। इसको मैं 15-20 पे रख दूंगा, मेरे लिए बहुत इनफ है। क्यों मैंने इस टीवी को लिया? इसका ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ना, ये एंड्रॉयड टीवी नहीं है। Do not get confuse, okay? Android TV नहीं है, ये है अपना Google TV, okay? That's a U six G, it's an Android TV. और जो लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम होता है टीवी में वो होता है गूगल टीवी, जिसमें बहुत सारे एडवांटेजेस है जो आप गूगल करके भी जान सकते हैं। अगला रीजन मैंने इसको क्यों लिया, इसमें है ई ए आर सी और अपने हाईसेंस टीवी में है ए आर सी। वेल, मेरे 5.1 के लिए एक ए आर सी इनपुट भी काफ़ी है, परंतु अगर मुझे अनकम्प्रेस्ड 5.1 ऑडियो एक्सपीरियंस करना है या 7.1 में अपग्रेड कर दूं, अगर मैं डॉल्बी एटमॉस को रियली एंजॉय करूं, तो भैया मुझे ए आर सी ना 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 ना, मुझे चाहिए होगा E A R C. And for that reason I went with this TV. मुझे जहाँ लगता है कि ब्रांड वैल्यू में मुझे लगता है कि हाईसेंस से थोड़ा ज़्यादा हमारा तोशिबा का ब्रांड वैल्यू है, और इन्हीं कारण से ही मैंने इस टीवी को चुना, ना कि यू सिक्स जी को। सो इट्स ऑल सब्जेक्टिव, वो आपके ऊपर है, आपको क्या रिक्वायरमेंट है। मेरी वो रिक्वायरमेंट थी जो ये टीवी पूरी करती है, and for that if I could spend 3000 extra, that's worth enough. तो ये रहा दोस्तों आज का यूज़र एक्सपीरियंस बिना किसी मिलावट के, और मैंने आपको बातें क्लियर कह दी है, do not have high expectation. देखो, अगर आपको श्योरिटी नहीं है कि कौन सा टीवी लेना, मैं आपसे कहूँगा कि आप किसी शोरूम में जाइए, उसी रेंज का टीवी आप देखिए, चेक कीजिए, जब आपको संतुष्टि मिले तब आप उस टीवी को लाइए। देखिए, आप ऑनलाइन खरीद रहे हैं तो आप डेफिनेटली रिव्यूअर्स के बातों पे आके आप टीवी खरीद रहे हैं। मैं इस टीवी को खरीद के अगर आप पूछेंगे क्या मैं बहुत ज़्यादा सैड हूँ, हैप्पी हूँ, मैं कहूँगा कि आई एम सेटिस्फाइड। जो मैंने पैसे इस टीवी पर लगाए हैं उस टीवी का वर्थ एक्सपीरियंस मुझे मिल रहा है। और रही बात इस टीवी की, Definitely ये आपके ऊपर है कि आप इस टीवी को लेना चाहते हैं या नहीं लेना चाहते हैं। अगर आप चाहें तो इसी रेंज के आप टीवी खरीद लीजिए और आप रहिए निश्चिंत, लेकिन आप जाइए एक किसी शोरूम में, ताकि आप ऐसे भटकते रहेंगे तो शायद आपको कोई भी परफेक्ट आंसर ना मिले। Okay okay Google, how to be happier?
Here's a summary from NHS. How to be happier. 1. Manage your stress levels. 2. Enjoy yourself. 3. Boost your self-esteem. 4. Have a healthy lifestyle. 5. Talk and share. And 6. Build your resilience.
Alright, so have a healthy life. Okay Google, turn off the TV.
Alright, turning off the living room TV.
Take care everyone.